नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हाई कोर्ट के निर्णय के बाद राज्य में नियुक्ति प्रक्रिया बंद, नए सिरे से नियोजन नीति की आवश्यकता। राज्य में नियुक्ति की प्रक्रिया मंद पड़ गई है। कुछ दिनों पहले हाई कोर्ट ने नियोजन नीति के उस हिस्से को गैर कानूनी माना था, जिसके बाद राज्य से मैट्रिक और इंटर पास करने वालों को ही रोजगार देने का प्रावधान किया गया था। इसके बाद इस नीति में संशोधन की जरूरत दिखी है, अन्यथा नियुक्ति की प्रक्रिया ठप पड़ जाएगी। बता दें, तमाम समस्याओं का निदान करते हुए अब नए सिरे से नियोजन नीति की आवश्यकता है, ताकि हजारों की संख्या में सरकारी विभागों में रिक्त पड़े पदों को भर्ती प्रक्रिया आरंभ की जा सके। राज्य में लोगों को रोजगार मुहैया कराने की गति को भी रफ्तार देने की जरूरत होगी। ऐसा नहीं होने पर इसका सीधा असर राज्य सरकार के कामकाज पर पड़ेगा। बड़े पैमाने पर बेरोजगार हो रहे युवाओं को भी राज्य में रोक पाने में सरकार असफल होगी। राज्य में पूर्व से ही पलायन एक बड़ी समस्या है। विधानसभा के बजट सत्र में नियोजन नीति को संशोधित करने की बात की जा रही है, ताकि हाई कोर्ट के फैसले का अनुपालन हो सके अथवा उसको ऊपरी कोर्ट में चुनौती दी जा सके। मुख्य सचिव ने पूर्व में ही निर्देश दिया था कि पुरानी नियमावली के आधार पर ही नियोजन नीति तैयार करे, लेकिन इस निर्देश पर अभी अमल नहीं हो पाया है। मौसम विभाग की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक 21 फरवरी तक अलग अलग जगहों पर हल्की बारिश हो सकती है। आईएमडी ने पहाड़ी हिस्सों में बर्फबारी का भी अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा 20 फरवरी को कुछ जगहों पर आंधी तूफान के साथ साथ बिजली कड़कने की भी आशंका जताई है। बता दें, फरवरी महीने अपने अंतिम पड़ाव पर है। अभी होली का त्यौहार आना भी बाकी है, लेकिन इससे पहले ही देश के कई राज्यों में मार्च जैसी गर्मी का लोगों का सामना करना पड़ रहा है। न्यूनतम और अधिकतम तापमान में हर दिन इजाफा हो रहा है। नक्सलियों का फरमान, बैठक में शामिल हो युवा वरना काट देंगे हाथ पैर। पश्चिमी सिंहभूम जिले में नक्सली अपने संगठन विस्तार में जुट गए हैं। टोंटो प्रखंड के टेसेरा में पिछले चार पाँच दिनों से 40 से 50 नक्सली घूम रहे हैं। रात में घर घर जाकर युवक और युवतियों को संगठन में शामिल होने का फरमान सुना रहे हैं। युवकों को नक्सलियों की बैठक में शामिल होने का निमंत्रण भी दे रहे हैं। नहीं पहुंचने पर हाथ काटने और पैर तोड़ने की धमकी दे रहे हैं। इससे ग्रामीण दहशत में हैं। पिछले तीन दिनों में गांव के आधा दर्जन से अधिक युवक युवती पलायन कर दूसरे शहरों में मजदूरी के लिए चले गए हैं। एक ग्रामीण ने बताया है कि तीन दिन पहले नक्सली रात में गांव में आए थे, घर घर जाकर मीटिंग करने की बात कही। इसमें प्रत्येक घर से युवक युवतियों को उपस्थित होना अनिवार्य बताया था। सांसद खेल महोत्सव का समापन। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि Jharkhand अपार संभावनाओं वाला प्रदेश है। इस राज्य में असीम खेल प्रतिभाएं हैं जिन्हें प्रोत्साहित करने की आवश्यकता है। हमारे युवाओं को प्रतिबद्धता के साथ आगे बढ़ना चाहिए, उन्हें उत्कृष्टता हासिल करनी होगी।
वे यह संकल्प ले कि वे अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। राज्यपाल रविवार को Ranchi के खेलगांव स्थित मेगा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में आयोजित सांसद खेल महोत्सव के समापन समारोह को संबोधित कर रहे थे। तीन दिवसीय सांसद खेल महोत्सव के आयोजन के लिए उन्होंने लोकसभा सांसद संजय सेठ को बधाई देते हुए कहा है कि ग्रामीण क्षेत्र में युवाओं के बीच खेल को आगे बढ़ाने व एक नया अवसर प्रदान करने की दिशा में यह सराहनीय प्रयास है। Ranchi को मिलेगा दो अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता की मेजबानी का मौका। Jharkhand की राजधानी Ranchi आने वाले कुछ महीने में दो अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता की मेजबानी करेगा। इसमें एक एथलेटिक्स का और दूसरा हॉकी का होगा। Ranchi में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के इंफ्रास्ट्रक्चर को देखते हुए अंतर्राष्ट्रीय फेडरेशन की ओर से इसकी मेजबानी करने का मौका दिया जा रहा है। अक्टूबर या नवंबर में ये दोनों आयोजन Ranchi में होंगे। इसमें साउथ एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप और हॉकी का इंटरनेशनल इवेंट का आयोजन शामिल है। सैफ एथलेटिक्स के आयोजन की तैयारी खेल निदेशालय की ओर से की जा रही है। बता दें, साउथ एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन पहली बार Ranchi में होगा। इसमें सात देशों के 400 से भी अधिक अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी Ranchi में शिरकत करेंगे। सुप्रीम कोर्ट से Jharkhand सरकार व जेएसएससी को नोटिस जारी। सुप्रीम कोर्ट ने वर्ष 2015 में शुरू हुई सिपाही बहाली में रिक्त रह गई सीटों पर नियुक्ति के मामले में दायर स्पेशल लीव पिटीशन पर सुनवाई की। प्रार्थी का पक्ष सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने Jharkhand सरकार व Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को नोटिस जारी किया है। कोर्ट ने शपथ पत्र दायर करने को कहा। बता दें, जस्टिस अनिरुद्ध बोस व जस्टिस सुधांशु धुलिया की खंडपीठ में मामले की सुनवाई हुई। इससे पूर्व प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता मनोज टंडन ने पक्ष रखते हुए खंडपीठ को बताया है कि महिलाओं के लिए क्षैतिज आरक्षण से संबंधित रिक्त सीटों अगली वैकेंसी में नहीं भेजी जा सकती है। इन सीटों को वर्तमान वैकेंसी में ही भरा जा सकता है। महिला अभ्यर्थी के नहीं रहने पर योग्य पुरुष अभ्यर्थी की नियुक्ति की जा सकती है, लेकिन दूसरे वैकेंसी में सीटों को कैरी फॉरवर्ड नहीं किया जा सकता। वहीं अधिवक्ता श्री टंडन ने सुप्रीम कोर्ट द्वारा वर्ष 2021 में सौरभ यादव के मामले में पारित आदेश का उदाहरण देते हुए कहा कि क्षैतिज आरक्षण से संबंधित पहले ही आदेश दिया जा चुका है। इस मामले में Jharkhand हाई कोर्ट का आदेश सही नहीं है। उन्होंने क्षैतिज आरक्षण के तहत रिक्त सीटों पर वर्तमान बहाली में योग्य पुरुष अभ्यर्थी से सीट भरने के लिए आदेश देने का आग्रह किया। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव, बीजेपी पर बरसे cm Hemant. रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव को लेकर गोला के SS plus two high school में रविवार को यूपीए प्रत्याशी बजरंग महतो के पक्ष में चुनावी सभा का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन भाजपा आजसू पर खूब बरसे। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में मूल आदिवासियों की सरकार बनी है, इसलिए विपक्षियों के पेट में दर्द हो रहा है। उन्होंने कहा है कि यहाँ साजिश के तहत ममता देवी को फंसाकर जेल भेज दिया गया, इस कारण इस सीट पर योजनाबद्ध तरीके से उपचुनाव हो रहा है।
आप लोग 27 फरवरी को होने वाले मतदान में ईवीएम के एक नंबर हाथ छाप पर इतना बटन दबाइए ताकि जब वोट की गिनती हो तो ममता देवी को न्याय मिल सके। उन्होंने कहा है कि यहाँ यूपीए प्रत्याशी बजरंग महतो की जीत निश्चित है। राजकीय इटखोरी महोत्सव की भव्य शुरुआत। Jharkhand के चतरा जिले में रविवार को तीन दिवसीय राजकीय इटखोरी महोत्सव की शुरुआत हुई। मुख्य अतिथि श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता, सांसद सुनील सिंह व विधायक किशु दास ने दीप प्रज्वलित कर शुभारंभ किया। श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि मां भद्रकाली मंदिर में आठ वर्षों से राजकीय इटखोरी महोत्सव मनाया जा रहा है। इस वर्ष धूमधाम से महोत्सव मनाया जा रहा है। चतरा जिले में मां भद्रकाली के साथ सभी धार्मिक स्थलों को विकसित करने के लिए संकल्पित हूँ। सभी धर्म स्थलों को जोड़कर इनके विकास की दिशा में काम किया जाएगा। खुरहा रोग से बचने के लिए शुरू हुआ टीका। पशुपालन विभाग के अंतर्गत धनबाद जिले में पशुओं को खुरहा रोग से बचाने के लिए टीकाकरण एक बार फिर से शुरू कर दिया गया है। पिछले एक महीने से चल रहे कृत्रिम गर्भाधान कार्यकर्ताओं की हड़ताल की खत्म हो गई है। इसके साथ ही विभाग में एक बार फिर से टीकाकरण तेजी के लिए सभी प्रखंड के पशुपालन पदाधिकारी को निर्देशित किया गया। बता दें, धनबाद में कुल तीन लाख बयासी हजार मवेशियों को टीका से जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। विभागीय आंकड़ों की माने तो अभी तक एक लाख बासठ हजार पशुओं को टीकाकरण से जोड़ा गया है। साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड में 405 पदों पर भर्तियाँ। साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड ने 405 माइनिंग सिरदार, सुपरवाइजर ग्रेड सी और डिप्टी सर्वेयर के पदों पर भर्ती के लिए योग्य और इच्छुक अभ्यर्थी से आवेदन आमंत्रित किए हैं। सीईसीएल की इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया अंडर प्रोसेस है। इच्छुक अभ्यर्थी 23 फरवरी 2023 तक अपना आवेदन पत्र जमा कर सकते हैं। एसईसीएल भर्ती में आवेदन करने के इच्छुक अभ्यर्थी official website S E C L C I L dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। धन्यवाद।